हेलो दोस्तों, आज के इस वीडियो में बिहार राजस्व एवं भूमि सुधार विभाग के अंतर्गत कलर के 744 पोस्टों पर जो भर्ती निकली है, इसी के बारे में बात करने वाले हैं। इसमें आप सभी को पता है कि इसमें आपसे कोई भी एग्जाम एवं इंटरव्यू वगैरह नहीं लिया जाएगा। इसमें आप सभी का सिलेक्शन टेंथ, ट्वेल्थ और ग्रेजुएशन के मार्क्स के आधार पर किया जाएगा। तो इस वीडियो में आप सभी को जानकारी देने वाले हैं कि इस बार कैटेगरी वाइज कितने परसेंट नंबर वाले कैंडिडेट का सिलेक्शन हो सकता है। साथ ही जानने वाले हैं कि इस पोस्ट के लिए जो पिछले बार भर्ती आई थी, पिछले बार कैटेगरी वाइज कितने परसेंट वाले कैंडिडेट का सिलेक्शन हुआ था, यानी कि पिछले बार कैटेगरी वाइज कट ऑफ कितना गया था, इसके बारे में भी आप सभी को जानकारी मिलने वाली, इसलिए आप सभी वीडियो को पूरा अवश्य देखिएगा। तो चलिए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। इस बार आप सभी को पता है कि टोटल पोस्ट की संख्या सात सौ चौवालीस है। आप सभी कैटेगरी वाइज भी देख सकते हैं कि कैटेगरी वाइज किस कैटेगरी में कितने पोस्ट है। उसके बाद ऑनलाइन आवेदन की बात करें तो इसके लिए ऑनलाइन आवेदन 21 दस दो हज़ार बाईस यानी कि 21 अक्टूबर से शुरू हो चुके हैं और लास्ट डेट सोलह ग्यारह दो हज़ार बाईस यानी कि 16 नवंबर रखा गया है। अगर बात करें इसमें आप सभी का किस तरह से सिलेक्शन होने वाला है तो इसमें आपसे किसी भी प्रकार का एग्जाम और इंटरव्यू वगैरह नहीं लिया जाएगा। इसमें आप सभी का सिलेक्शन मैट्रिक, इंटर और ग्रेजुएशन के परसेंटेज के आधार पर किया जाएगा। अगर आपके पास मास्टर डिग्री है तो उसका आप सभी को पाँच परसेंट का वेटेज दिया जाएगा। अगर बात करें इसमें आप सभी के मार्क्स किस तरह से निकाले जाएंगे तो आप सभी के टेंथ में जितने भी परसेंटेज है उसका दस परसेंट लिया जाएगा। वहीं ट्वेल्थ में जितने भी परसेंटेज है उसका पंद्रह परसेंट लिया जाएगा। उसके बाद ग्रेजुएशन में जितने भी परसेंटेज है उसका सत्तर परसेंट लिया जाएगा। उसके बाद मास्टर डिग्री है तो अगर उसमें आप सभी के जितने भी परसेंटेज है उसका पाँच परसेंट लिया जाएगा और सभी को ऐड कर कर आपका मार्क्स निकाला जाएगा। मान लें कि आपके टेंथ में सत्तर परसेंट नंबर है, इसका दस परसेंट यानी कि आपको सात नंबर मिलेगा। ट्वेल्थ में आपके साठ परसेंट नंबर, इसका पंद्रह परसेंट यानी कि आपको नौ नंबर दिया जाएगा। उसके बाद ग्रेजुएशन में भी आपके साठ परसेंट नंबर है, इसका सत्तर परसेंट यानी कि बयालीस नंबर दिया जाएगा। उसके बाद अगर आपके पास मास्टर डिग्री है, अगर मान लें कि मास्टर डिग्री में पचास परसेंट नंबर है तो इसका पाँच परसेंट यानी कि आपको ढाई नंबर दिया जाएगा। और सभी के नंबर को यानी कि टेंथ में सात नंबर, उसके बाद ट्वेल्थ में नौ नंबर और ग्रेजुएशन में बयालीस नंबर, उसके बाद आप सभी के मास्टर डिग्री में ढाई नंबर, इन सभी को ऐड कर कर आपका मार्क्स टोटल मार्क्स निकाला जाएगा। इसी तरीके से आप सभी का टोटल मार्क्स निकाला जाएगा और आप सभी को मिनिमम ग्रेजुएट पास यानी कि अगर आप सभी ग्रेजुएट हैं तभी आप सभी इस फॉर्म को भर सकते हैं। इसी तरीके से आप सभी का मार्क्स कैलकुलेट कर निकाला जाएगा। तो अब चलिए देखते हैं कि इस पोस्ट के लिए जो इससे पहले भर्ती आई थी उस भर्ती में कैटेगरी वाइज कितने परसेंट नंबर वाले कैंडिडेट का सिलेक्शन हुआ था, यानी कि कैटेगरी वाइज कट ऑफ कितना गया था। तो पिछले बार आप सभी देख सकते हैं कि कलर के टोटल 550 पोस्ट पर भर्ती आई थी और पिछले बार काउंसलिंग के लिए वैकेंसी के ढाई गुना यानी कि टोटल तेरह सौ छिहत्तर कैंडिडेट का सिलेक्शन किया गया था। और आप सभी कैटेगरी वाइज कट ऑफ देख सकते हैं कि जनरल का कट ऑफ इक्यासी पॉइंट बावन गया था, वहीं फीमेल का अस्सी पॉइंट बावन गया था।
ईडब्ल्यूएस मेल का छिहत्तर पॉइंट इकहत्तर गया था, फीमेल का पचहत्तर पॉइंट बिरानवे गया था, बीसी मेल का उन्यासी पॉइंट तिरानवे गया था, वहीं फीमेल का सतहत्तर पॉइंट सैंतालीस गया था, ईबीसी मेल का सतहत्तर पॉइंट सतहत्तर गया था, उसके बाद फीमेल का छिहत्तर पॉइंट चौबीस गया था, एससी मेल का चौहत्तर पॉइंट पैंसठ गया था, वहीं फीमेल का बहत्तर पॉइंट सतहत्तर गया था, एसटी मेल का सतहत्तर पॉइंट उनहत्तर गया था, वहीं फीमेल का पचहत्तर पॉइंट सैंतालीस गया था। पिछले बार कैटेगरी वाइज कट ऑफ इतना गया था, लेकिन इस बार आप सभी को पता है कि टोटल पोस्ट की संख्या सात सौ चौवालीस है और काउंसलिंग के लिए वैकेंसी की तीन गुना यानी कि बाईस सौ प्लस कैंडिडेट का सिलेक्शन किया जाएगा। अगर इस बार की बात करें, इस बार कैटेगरी वाइज कितने नंबर वाले कैंडिडेट का सिलेक्शन हो सकता है, तो मेल और फीमेल दोनों की बात करें तो अगर आप लोग जनरल कैटेगरी के कैंडिडेट हैं, अगर आपके पचहत्तर प्लस नंबर आ रहे हैं तो आप सभी का सिलेक्शन होने का पूरा चांस है। ईडब्ल्यूएस की बात करें तो अगर आपके बहत्तर प्लस आ रहे हैं तो आप सभी का सिलेक्शन होने का पूरा चांस है। बीसी की बात करें तो अगर आपके चौहत्तर प्लस आ रहे हैं तो आप सभी का सिलेक्शन होने का पूरा चांस है। ईबीसी की बात करें तो अगर आपके भी चौहत्तर प्लस नंबर आ रहे हैं तो आप सभी का सिलेक्शन होने का पूरा चांस है। एससी की बात करें तो अगर आपके सत्तर प्लस नंबर आ रहे हैं तो आप सभी का भी सिलेक्शन होने का पूरा चांस है। एसटी की बात करें तो अगर आपके तिहत्तर प्लस नंबर आ रहे हैं तो आप सभी का भी सिलेक्शन होने का इस बार पूरा चांस है। तो जिस तरह से मैंने अभी आप सभी को मार्क्स कैलकुलेट करने के तरीके बताए हैं, उस तरीके से आप सभी अपना मार्क्स कैलकुलेट कर लीजिएगा। और पिछले बार की कैटेगरी वाइज कट ऑफ से अगर आपके पाँच नंबर कम आ रहे हैं तो आप सभी का चांस है कि इस बार आप सभी का काउंसलिंग के लिए सिलेक्शन हो जाएगा। यानी कि आपके टेंथ में जितने भी परसेंटेज है उसका दस परसेंट लीजिएगा, ट्वेल्थ में जितने भी परसेंटेज है उसका पंद्रह परसेंट लीजिएगा, उसके बाद ग्रेजुएशन में जितने भी परसेंटेज है उसका सत्तर परसेंट लीजिएगा। अगर आपके पास मास्टर डिग्री है तो उसमें जितने भी परसेंटेज है उसका पाँच परसेंट लीजिएगा, उसके बाद सभी को ऐड कर दीजिएगा। तो इसी तरीके से आप सभी अपना मार्क्स कैलकुलेट कर लीजिएगा। और पिछले बार के कैटेगरी वाइज कट ऑफ से अगर आपके पाँच नंबर तक कमाते हैं तो आप सभी का चांस है कि आपका सिलेक्शन इस बार काउंसलिंग के लिए हो जाएगा। वैसे एप्लीकेशन फ़ी वगैरह नहीं लग रहा, आपके जितने भी परसेंटेज है यानी कि आपके कम भी परसेंटेज है तो आप सभी फॉर्म फिलअप कर सकते हैं। तो चलिए आज का वीडियो समाप्त करते हैं। बिहार क्लर्क भर्ती के रिलेटेड जैसे ही और लेटेस्ट अपडेट आएगी हम आप सभी को वीडियो के माध्यम से जानकारी दे देंगे। इसके लिए आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और लाइक करें। तो चलिए आज का वीडियो समाप्त करते हैं। वीडियो देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद।